स्वागत है आपका फिर से। <clears throat> तो ये भाग तीन है इस वीडियो का, बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के जो वीडियो बना रहे हैं हम लोग। तो इसमें हम पढ़ेंगे वंशानुक्रम एवं वातावरण के जो महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर हैं उनके बारे में। तो सबसे पहला प्रश्न यहाँ पर आता है कि वंशानुक्रम में वे सभी बातें आ जाती हैं जो जीवन का आरंभ करते समय जन्म के समय नहीं, वरन गर्भाधान के समय जन्म से लगभग नौ माह पूर्व व्यक्ति में उपस्थित थीं। यह किसकी परिभाषा है? तो यह परिभाषा है वुडवर्थ की। क्या है इनकी परिभाषा? तो इनकी परिभाषा है वंशानुक्रम में वे सभी बातें आ जाती हैं जो जीवन का आरंभ करते समय जन्म के समय नहीं बल्कि गर्भाधान के समय जन्म से लगभग नौ वर्ष पहले ही व्यक्ति में उपस्थित थी। तो ये परिभाषा थी वुडवर्थ की। दूसरी आ जाती है वंशक्रम का प्रचलित नियम है। तो वंशक्रम का प्रचलित नियम है तो इसमें ये समानता का नियम भी है, विभिन्नता का नियम भी है और प्रत्यागमन का नियम भी है। प्रत्यागमन। प्रश्न नंबर तीन, व्यक्तियों द्वारा अपने जीवन में जो कुछ भी अर्जित किया जाता है वह उनके द्वारा उत्पन्न किए जाने वाले व्यक्तियों को संक्रमित किया जाता है या आगे दे दिया जाता है। तो ये परिभाषा थी लेमार्क की। किसकी? लेमार्क। चौथा प्रश्न, वातावरण वह हर वस्तु है जो किसी अन्य वस्तु को घेरे हुए है और उस पर सीधे अपना प्रभाव डालती है। यह किसने कहा था? तो यह कहा था जिस बर्ट ने। किसने? यह जिस बर्ट ने कहा था। प्रश्न नंबर पांच, व्यक्ति का निर्माण न केवल वंशानुक्रम और न केवल वातावरण से होता है। वातावरण में वह जैविक दान और सामाजिक विरासत के एकीकरण की उपज है। यह कथन किसका है? तो यह कथन है क्रो एवं क्रो का। क्रो एवं क्रो का यह कथन है। प्रश्न नंबर छह, एक पौधे का वंशक्रम उसके बीज में निहित है और उसके पोषण का दायित्व उसके वातावरण पर है। यह कथन है। तो यह कथन है वुडवर्थ का। क्या है वह कथन? एक पौधे का वंशक्रम उसके बीज में निहित है और उसके पोषण का दायित्व उसके वातावरण पर है। प्रश्न नंबर सात, पुरुष तथा स्त्री के प्रत्येक कोश में गुणसूत्र होते हैं। कितने? तेईस तेईस गुणसूत्र होते हैं। पुरुष तथा स्त्री के प्रत्येक गुणकोश में तेईस तेईस सूत्र होते हैं।
अगली परिभाषा है, हमारी सब असंख्य परंपरागत विशेषताएँ इन छियालीस गुणसूत्रों में निहित रहती हैं। ये विशेषताएँ गुणसूत्रों में विद्यमान फीएकों में होती हैं। फिर से सुनिए, हमारी सब असंख्य परंपरागत विशेषताएँ इन छियालीस गुणसूत्रों में निहित रहती हैं। ये विशेषताएँ गुणसूत्रों में विद्यमान फीएकों में होती हैं। यह कथन किसका है? तो यह कथन मन का है। ये एक वैज्ञानिक का नाम है। यह कथन मन का है। बीज कोश की निरंतरता का नियम किसने प्रतिपादित किया? तो ये किया था बीजमैन ने। बीज कोश कोश की निरंतरता का नियम बीजमैन ने प्रतिपादित किया था। प्रश्न नंबर दस है, बुद्धिमान माता पिता के बच्चे बुद्धिमान, साधारण माता पिता के बच्चे साधारण और मंद बुद्धि माता पिता के बच्चे मंद बुद्धि होते हैं। यह नियम किसने दिया था? सोरेनसन। यह नियम दिया था सोरेनसन ने। प्रश्न नंबर ग्यारह, प्राकृतिक चयन के सिद्धांत के प्रतिपादक थे लेमार्क। प्राकृतिक चयन के सिद्धांत के प्रतिपादक लेमार्क थे। प्रश्न नंबर बारह, अर्जित गुणों के संक्रमण के नियम को स्पष्ट करने के लिए लेमार्क ने किस जीव का उदाहरण दिया है? तो ये इनने दिया है जिराफ का उदाहरण। किसका? जिराफ का उदाहरण। प्रश्न नंबर तेरह, मेंडल ने किस पर अपने वंशानुक्रम के प्रयोग किए थे? तो उन्होंने मटर और चूहे दोनों पर किए थे। किसने? मेंडल ने अपने वंशानुक्रम के जो प्रयोग थे वो किस पर किए थे? तो मटर और चूहे दोनों पर किए थे। प्रश्न नंबर चौदह है, वंशानुक्रम माता पिता से संतान को प्राप्त होने वाले गुणों का नाम है। यह परिभाषा किसकी है? यह परिभाषा रूथ बेनेडिक्ट की है। यह परिभाषा रूथ बेनेडिक्ट की है। प्रश्न नंबर पंद्रह, वंशानुक्रम से संबंधित चूहों पर प्रयोग किए, ये प्रश्न पढ़ा था हम लोगों ने, मेंडल ने। वंशानुक्रम से संबंधित प्रयोग चूहों पर किए मेंडल ने। वातावरण वह प्रत्येक वस्तु है जो व्यक्ति के जीन्स के अतिरिक्त प्रत्येक वस्तु को प्रभावित करता है। यह परिभाषा किसकी है? तो ये है एनास्टासी की। किसकी? एनास्टासी। क्या है परिभाषा? वातावरण वह प्रत्येक वस्तु है जो व्यक्ति के जीन्स के अतिरिक्त प्रत्येक वस्तु को प्रभावित करता है। प्रश्न नंबर सत्रह, विकास के परिणाम स्वरूप व्यक्ति में नवीन विशेषताएँ और नवीन योग्यताएँ प्रस्फुटित होती हैं। विकास के परिणाम स्वरूप व्यक्ति में नवीन विशेषताएँ और नवीन योग्यताएँ प्रस्फुटित होती हैं, यह कथन है हरलॉक का।
हरलॉक का कथन है यह। प्रश्न नंबर अठारह, किशोरावस्था किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तनाव एवं तूफान की अवस्था है। यह परिभाषा किसने दी? तो यह परिभाषा दी थी स्टैनले हॉल ने। यह परिभाषा दी थी स्टैनले हॉल ने। प्रश्न नंबर उन्नीस, किशोरावस्था प्रारंभ होती है तो ये 12 वर्ष की आयु से प्रारंभ होती है 18 वर्ष की आयु तक। इसको टीन एज भी कहा जाता है। ये सभी प्रश्न आपके सीटीईटी के एग्जाम और संविदा वर्ग तीन के लिए महत्वपूर्ण हैं। किन परिवारों को अध्ययन की दृष्टि से बुद्धि अनुवांशिक मानी गई है? ठीक है, तो एक तो है कालीकाक वंश, कालीकाक वंश, दूसरा है ज्यूक्स परिवार और तीसरा है एडवर्ड्स वंश। ये तीनों वंश ऐसे हैं कि जिनका अध्ययन बुद्धि अनुवांशिक मानी गई है। ठीक है, इनकी बुद्धि क्या थी? जेनेटिक्स के ऊपर आधारित थी। प्रश्न नंबर 21, किस वंश के अध्ययन से निम्न बुद्धि की अनुवांशा अनुवांशिकता स्थापित हुई? तो ज्यूक्स परिवार से। किससे? ज्यूक्स परिवार के अध्ययन से यह पता चला कि इनकी बुद्धि निम्न है। किस वंश के अध्ययन से उच्च बुद्धि की अनुवांशिकता स्थापित की गई? एडवर्ड्स वंश से। किससे? एडवर्ड्स वंश से। प्रश्न नंबर तेईस, किस वंश के अध्ययन से यह ज्ञात हुआ कि मंद से मंद बुद्धि और श्रेष्ठ से श्रेष्ठ बुद्धि की संतान होती है? तो ये है काली काक वंश। काली काक वंश। प्रश्न नंबर चौबीस, बौद्धिक विकास को प्रभावित करने वाले सबसे अधिक महत्वपूर्ण कारक कौन सा है? तो यह है परिवार का वातावरण। परिवार का वातावरण। प्रश्न नंबर पच्चीस, स्कूल के वातावरण में से किसका बुद्धि पर सबसे अधिक प्रभाव पड़ता है? तो स्कूल में जो भी चीज़ें होती है उसमें पाठ्यक्रम का सबसे अधिक प्रभाव पड़ता है। ठीक है, अब बात करते हैं प्रश्न नंबर 26 जो कि इस भाग का अंतिम प्रश्न है। परिवार के वातावरण में से किस कारक का बौद्धिक विकास पर सबसे अधिक प्रभाव पड़ता है? तो माता पिता और बालकों के संबंध का।
माता पिता और बालकों के मध्य जो संबंध है, उसका सबसे अधिक प्रभाव पड़ता है बौद्धिक विकास पर। तो ये था हमारा वंशानुक्रम के संबंध में जो भी मेन क्वेश्चंस थे उनके बारे में। तो अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, हमारा हमको फॉलो करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।